नमस्कार, डिवी नियूस की खास खबरों में आपका स्वागत है वैसे तो मध्य प्रदेश में आए दिनों अलग-अलग मौसम देखने को मिल रहा है वैसे ही मध्य प्रदेश में शुक्रवार को भी मौसम बदला रहेगा वैदर डिस्टर्बेंस एक्टिव होने से जबलपूर रीवा और शेहडोल में हलकी बारिश होगी जबकि सागर नर्मदा पूरम संभाग में भी असर रहेगा यहां 30-50 किलो मीटर प्रती घंटी की रफ्तार से आंधी चलने और आकाश ये बिजली गिरने चमतने की संभावना भी है वही पश्ची में विक्षोप का असर गुरुवार से हो गया है भोपाल समित प्रदेश के कई शेहरों में बादल छाय रहे रीवा, खजुराह, नौगाओ, उज्जैन में हलकी बारिश होई, जबलपुर में तो रात में तेज बारिश होई शुक्रवार को भी मौसम का मिजाज ऐसा ही रहेगा इसका असर लगबगादे MP पर देखने को मिलेगा वही मौसम सूत्रों के अनुसार 30 मार्च से उत्तर भारत में पश्चिमिविक शोप एक्टिव हो गया है इसका असर पूरे प्रदेश पर है और 31 मार्च को भी कहीं कहीं बारिश की संभावना है गरत चमक के स्तिती भी बनी रहेगी इसके बाद मौसम साफ हो जाएगा और गर्मी का असर तेज होगा और भी खास कबरों को जानने के लिए बने रहें डीवी नियूस के साथ